हेलो दोस्तों, welcome back once again to our channel Billion Education. My name is Yash और साथियों आज हम पढ़ने वाले हैं states of matter के एक्सरसाइज नंबर थ्री के बारे में। But before starting the video मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमने अपने पूरे 11th और 12th स्टैंडर्ड Maharashtra board के केमिस्ट्री सिलेबस को ख़त्म कर दिया है। तो आप अपना पूरा केमिस्ट्री का प्रिपरेशन हमारे इस चैनल Billion Education से कर सकते हैं। और साथ ही साथ we are the only channel which is also providing art subjects. Okay, तो आपको अगर अपने आर्ट सब्जेक्ट के बारे में भी जानना है, अगर आपने कोई लिया हो तो हमारी प्लेलिस्ट में आप गो थ्रू कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आंसर द Following. ओके, देखिए क्या है, Identify the gas laws from the following diagram. ये देखिए यहाँ पे प्रेशर वन एटमॉस्फेयर है, यहाँ पे प्रेशर 0.5 एटमॉस्फेयर है, राइट। एक में प्रेशर ज़्यादा दिख रहा है और एक में प्रेशर क्या हो रहा है, कम दिख रहा है। समझ में आया, मतलब प्रेशर वेरिएबल है। पर दूसरी चीज़ अगर आप देखें तो टेम्परेचर कांस्टेंट है। और याद है मैंने आपको बताया था टेम्परेचर कौन में कांस्टेंट होता है, बॉयल्स लॉ में, ठीक है। ओके, दूसरा देखिए, दूसरे में प्रेशर कांस्टेंट कर दिया, यहीं पे पकड़ा गया, ये चार्ल्स लॉ हो गया। क्यों? प्रेशर जब कांस्टेंट होगा तो वो तो चार्ल्स लॉ में ही होता है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे प्रेशर भी कांस्टेंट है, नंबर ऑफ मोल्स चेंज हो गए हैं। और क्या दिया गया है, यहाँ पे प्रेशर कांस्टेंट है और क्या है, ये वॉल्यूम है twenty two point twenty four point eight litre and this is thirty seven point two litre और number of moles one and one point five litre है। तो अगर आप इसमें देखें तो इसमें 11 पॉइंट समथिंग ऐड करने जैसा है। तो कहीं ये आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि प्रेशर सेम है और वॉल्यूम भी सेम है। Under identical condition of temperature and pressure equal volume of gases contain equal number of molecules. Temperature mention नहीं है, मतलब टेम्परेचर भी सेम है। तो मेरे ख्याल से प्यारे बच्चों ये एवोगैड्रोज लॉ, कौन सा लॉ है, एवोगैड्रो लॉ। बट अगर फिर भी कुछ गड़बड़ होता है तो आप कमेंट बॉक्स में नीचे जरूर लिखिएगा, वैसे तो गड़बड़ होने के चांसेस बहुत कम है। चलिए नेक्स्ट देखिए, B, consider a sample of a gas in a cylinder. Consider a sample of a gas in a cylinder with movable piston. तो ये देखिए, ये आपका सिलेंडर है, ओके, और ये पिस्टन है। ये क्या है, ये पिस्टन है, ओके। अब क्या बोला है आगे जरा देखते हैं। Show diagrammatically the changes in position of piston if pressure is increase from one bar to two bar. तो देखो अगर जैसे ही प्रेशर बढ़ा देंगे at constant temperature, तो प्रेशर तो ऐसे, ये पिस्टन का पोजीशन ये आ जाएगा। आ रहा है समझ में? जी हाँ, एक्सटर्नल प्रेशर की मैं बात कर रहा हूँ। अगर गैस के प्रेशर को बढ़ाते हैं तो पिस्टन ऊपर चले जाते हैं, ठीक है। ये पहला हो गया। दूसरा क्या है, चलिए दूसरा भी देखते हैं। दूसरा क्या दिया है इन्होंने, temperature is decrease from 300 kelvin to 150 kelvin at constant pressure. अब जरा देखिए, जब टेम्परेचर कम होगा, जब टेम्परेचर कम होगा तो गैस जो है ना वो सिकुड़ जाएगी, गैस क्या हो जाएगी, नज़दीक आ जाएगी। आपको पता होगा टेम्परेचर कम करने से गैस के जो पार्टिकल है, काइनेटिक एनर्जी है, वो कम हो जाती है और गैस पार्टिकल नज़दीक आ जाते हैं। समझ में आया? तो नो डाउट सेकेंड केस में भी ये पिस्टन नीचे आ जाएगा, क्योंकि गैसेस क्या हो जाएंगी, नज़दीक आना स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। तो कांस्टेंट प्रेशर पे अगर टेम्परेचर को हम लोग कम करेंगे, अगर प्रेशर कांस्टेंट है तो volume is directly proportional to temperature, तो अगर टेम्परेचर कम होगा तो वॉल्यूम भी कम होगा। ये कौन सा लॉ है, चार्ल्स लॉ है। आगे देखिए सी वाला, temperature is decrease from 400 kelvin to 300 kelvin and pressure is decrease from 4 bar to 3 bar. Temperature भी कम हो रहा, प्रेशर भी कम हो रहा, नो डाउट वापस पिस्टन नीचे आ जाएगा। समझ में आ रहा है, क्योंकि टेम्परेचर भी आप कम कर रहे हो, प्रेशर भी आप कम कर रहे हो। समझ में आया? टेम्परेचर भी कम हो गया, प्रेशर भी कम हो गया, तो फिर क्या होगा, नो डाउट पिस्टन को तो नीचे आना ही है। आ रहा है समझ में? जी हाँ, मैं इसे एक्सटर्नल प्रेशर मान के चल रहा हूँ। Okay, the temperature is decrease from 400 kelvin to 300 kelvin and pressure is decrease from three bar to 4 bar to 3 bar. और यहाँ पे कहीं पे मेंशन नहीं किया है कि गैस का प्रेशर के बारे में वो बात कर रहे हैं। समझ में आया? मैं यहाँ पे जो प्रेशर है वो ये एक्सटर्नल प्रेशर मान के चल रहा हूँ, ठीक है। अगर गैस का प्रेशर लेंगे तो शायद आंसर अलग हो सकता है। तो ये क्वेश्चन की थोड़ी सी आप कह सकते हैं एम्बिग्विटी है साथियों। ओके, चलिए देखते हैं next question D, list the characteristic physical property of the gas. मतलब गैस की हमको फिजिकल प्रॉपर्टी बताना है। तो आप सबको पता है गैस का वॉल्यूम, अ, जो होता है वो फिक्स नहीं होता, वो कंटेनर का शेप लेते हैं, फिर गैस के बीच में इंटर पार्टिकल अट्रैक्शन बहुत कम होता है, तो बहुत सारा है, वो सब कुछ जो है ना हमने यहाँ पे दे दिया है। ये देखिए, they are easy compress, they are easy to what, they are easy to compress, they expand to fill the container, they occupy more spaces than liquid and solid. Okay, तो ये पीडीएफ भी आपको हमारे Billion Education के लिंक पे मिल जाएगी, टेलीग्राम, टेलीग्राम पे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये डेफिनेशन है सब। देखिए क्या, क्या क्वेश्चन है, define the term polarizability, okay, hydrogen bond, aqueous tension, dipole moment. इधर देखिए क्या होता है polarizability? Is the measure of how easily an electron cloud is distorted by an electric field. जैसे ये देखिए, ये एक अनायन है, तो ये नेगेटिव चार्ज है, ये उसका न्यूक्लियस है, और ये कटायन है पॉजिटिव चार्ज। तो ये क्या करेगा, अनायन के इलेक्ट्रॉन को खींचेगा। तो कितने आसानी से, ध्यान से सुनिएगा, तो कितने आसानी से ये एनायन का जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड है ना, ये चले जाता है पॉजिटिव चार्ज की तरफ। समझ में आ रहा है? ए मैं क्या बोल रहा हूँ, ये जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड है ना, चलो कलर चेंज कर देते हैं। ये इलेक्ट्रॉन क्लाउड जो देख रहे हो ना, ये लाल लाल कलर का, ये कितनी आसानी से कटायन की तरफ जाता है। इसी को अपन कहते हैं पोलराइजेबिलिटी। जो अनायन इजीली अपने इलेक्ट्रॉन क्लाउड कटायन की तरफ देता है, कहते हैं वो ज़्यादा पोलराइजेबल है। समझ में आ रहा है, उसकी पोलराइजेबिलिटी ज़्यादा है। और जो, जो जल्दी अपने इलेक्ट्रॉन क्लाउड को नहीं देता उसकी पोलराइजेबिलिटी कम होती है। आया समझ में? ऐसा है। नेक्स्ट देखो, हाइड्रोजन बॉन्ड। अरे साथियों, ये तो बहुत ही अब बोलते हैं ना इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है। हाइड्रोजन बॉन्ड हर जगह आ जाता है। ये तो फोन ही बनाता है सिर्फ। कौन? सॉरी, फोन बनाता है। फोन मतलब फ्लोरीन, ऑक्सीजन एंड नाइट्रोजन। जब H फ्लोरीन को या फिर H ऑक्सीजन को या फिर H नाइट्रोजन को अटैच होता है तो वो हाइड्रोजन बॉन्ड दिखाता है। और इसको अपन तीन डॉट से दिखाते हैं ऐसे, और यहाँ पे नाइट्रोजन या फिर कोई हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होगा। देखिए यहाँ पे दिया गया है a weak bond between two molecule between two molecule resulting from an electrostatic attraction between a proton in one molecule and electronegative atom in other. समझ में आ रहा है? और ये एक मॉलिक्यूल के अंदर भी हो सकता है। मैं आपको बता देता हूँ, हाइड्रोजन बॉन्डिंग दो प्रकार की होती है, इंट्रा भी होती है, इंटर भी होती है। इंट्रा मतलब मॉलिक्यूल के अंदर ही, मॉलिक्यूल के अंदर ही। जैसे ये देखिए, यहाँ पे ओ OH है और यहाँ पे C double bond O O H है। ये देखिए हाइड्रोजन बॉन्डिंग आ रहा है समझ में? ये मॉलिक्यूल के अंदर ही हो गया, या तो फिर दो मॉलिक्यूल के बीच में, ये एच ओ और ये एच, और यहाँ पे एन एच एच और ये एच। तो ये देखिए, ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो मैंने डॉटेड से दिखाया, यही अट्रैक्टिव फोर्स है किसके बीच में, ये प्रोटॉन और इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के बारे में। इसको डिटेल में हमने बॉन्डिंग में डिस्कस किया। Okay, no doubt states of matter के बॉन्डिंग वाले पार्ट में। ओके, अभी नेक्स्ट क्या है, aqueous tension is defined as partial pressure of the water vapour present in moist gas. मान लीजिए आपके पास कोई एक गैस है जैसे नाइट्रोजन, और ये गीली है गैस। सर गीली का मतलब क्या? मतलब उसके अंदर मॉइस्चर भी है, तो गैस का जो प्रेशर होगा साथ ही साथ उसमें वाटर वेपर का भी प्रेशर लगेगा। तो वाटर वेपर का जो प्रेशर लगेगा ना गैस के मॉलिक्यूल के प्रेशर के साथ, उसको अपन एक्वस टेंशन बोलेंगे। समझ में आ रहा है? तो गैस के प्रेशर के साथ जो वाटर वेपर का प्रेशर लगता है उसी को अपन एक्वस टेंशन बोलते हैं। So simply aqueous tension is a pressure of water vapour. बोलो समझ में आए क्या, मगज में आए क्या? आगे देखो, द मैथमेटिकल प्रोडक्ट ऑफ, अच्छा ये डाइपोल मोमेंट है, तो ये देखिए मान लीजिए एक बॉन्ड ले लेते हैं अपन ए और बी, समझ में आया? तो ये बॉन्ड लेंथ मान लो इसकी डी है, समझ में। और ये चार्ज अपीयर हुआ है, मान लीजिए क्यू चार्ज अपीयर हुआ, क्यू इसके ऊपर पॉजिटिव, इसके ऊपर नेगेटिव, मान लो इसने खींच लिया, तो डायपोल मोमेंट होता है Q into D, charge appeared into the distance. तो mathematical product of separation of end of a dipole, मतलब ये पॉजिटिव और negative charge and the magnitude of charges. Okay, ऐसा है ये, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है प्यारे बच्चों, उसे देखते हैं। ओके चलो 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 जल्दी जल्दी देखते हैं। Would it be easier to drink water with a straw on top of Mount Everest और एट अ बेस? तो देखिए सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं, अगर ये माउंट एवरेस्ट के टॉप की बात कर रहे हैं, अगर ये माउंट एवरेस्ट के टॉप की बात कर रहे हैं तो इतने हाई, इतने ज़्यादा हाइट पे टेम्परेचर कितना कम होगा, और इतने ज़्यादा हाइट पे जब टेम्परेचर बहुत ज़्यादा कम होगा तो साथियों एक सिंपल सी बात है कि वहाँ पे, वहाँ पे आप स्ट्रॉ को पानी में कैसे डालोगे, समझ में आ रहा है? ड्रिंकिंग वाटर में कैसे, तब तो बर्फ़ जम जाएगा, तो कैसे पी पाओगे? तो ऐसे सोचा जाए तो ये तो बहुत डिफिकल्ट है प्यारे दोस्त, ये तो बहुत डिफिकल्ट है, तो बेस पे ही पीना ज़्यादा आसान होगा। लेकिन, लेकिन अगर आप टेम्परेचर के रिस्पेक्ट में नहीं सोचते, टेम्परेचर के रिस्पेक्ट में नहीं सोचते, मान लीजिए टेम्परेचर वहाँ पे कम नहीं है, मान लीजिए मैं बोल रहा हूँ, हालांकि मैंने जो पहला आंसर बचाया वही सही है कि, अ, टॉप पे जाओगे पानी ठंडा हो जाएगा, बर्फ़ को स्ट्रॉ से नहीं खींच पाओगे, तो आसान किधर है, बेस पे पीना। बट जरा ऐसा मानिए, मान लीजिए टॉप पे भी टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस ही है और नीचे भी टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस है, तब स्ट्रॉ से कैसे, कहाँ पे खींचने में आसानी होगी? ऊपर खींचने में आसानी होगी। क्यों बताओ? ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होगा, क्योंकि जैसे जैसे हाइट बढ़ती है ग्रेविटी कम होती है। बोलो सही बोला कि नहीं ऐसा? लेकिन आप टेम्परेचर वाला पहला आंसर देना कि वो बर्फ़ में कन्वर्ट हो जाएगा और फिर उसे हम पी नहीं पाएंगे। सर इसको लिखेंगे कैसे? ओ बिड़ू टेंशन नहीं लेवानू, इधर सब आंसर yashsir देवानू। ये देखो, ये देखो सब आंसर पीडीएफ के फॉर्म में दे दिया है। मैं वीडियो में भी ये पीडीएफ क्यों दिखाता हूँ, क्योंकि आजकल ज़माना थोड़ा ख़राब है, बनाया मेहनत की पीडीएफ किसी और ने और उसे उड़ा गए लोग फुर्र से कोई और, समझ में आ रहा है? और अपने चैनल पे इस पे वाटर मार्क डाल के अपना नाम लिख देते हैं। अगर आपने भी ऐसा ऑब्जर्व किया है कि हमारे पीडीएफ पे किसी और का नाम है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं प्यारे दोस्त, ठीक है। चलिए देखिए अब आगे कुछ ये बॉयल्स लॉ है, तो ये सब हम ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि हमने ऑलरेडी अपने थियरी में डिस्कस कर लिया है, ठीक है। तो उसका स्टेटमेंट तो आपको मिल जाएगा, चिंता मत कीजिए। ओके नाउ नेक्स्ट जी में क्या बोला है, identify the intermolecular forces among the following. तो ये देखिए C S three O H है, ओ को एच अटैच है, ओ को एच अटैच हो गया मतलब क्या, हाइड्रोजन बॉन्ड दिख जाएगा इसमें, हाइड्रोजन बॉन्ड। और ये क्या है, ये नॉन पोलर मॉलिक्यूल है तो इसमें लंदन फोर्स हो जाएगा, लंदन। और ये C S three C L क्या है, ये पोलर है तो इसमें डाइपोल डाइपोल होगा, क्या होगा, डाइपोल डाइपोल। याद रखना पोलर मॉलिक्यूल के अंदर डाइपोल डाइपोल होता है, नॉन पोलर के अंदर क्या होता है, लंदन फोर्स। और ये क्या है, C S two C S C L two, ये भी पोलर है। तो इसके अंदर भी कौन सा फोर्स होगा? इसके अंदर भी प्यारे साथियों डाइपोल डाइपोल ही होगा। चलिए आगे देखते हैं। Name the type of intermolecular forces present in A R. A R मतलब आर्गन, इसमें भी लंदन फोर्स होगा। Dipole induced dipole London force का दूसरा नाम है। इसमें भी लंदन फोर्स, इसमें भी लंदन फोर्स, और इसमें जो होगा, इसमें जो होगा वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी। क्यों? क्योंकि इसमें highly electronegative atom that is hydrogen is attach to oxygen. H N O three का अगर स्ट्रक्चर आप बनाओगे वैसे ओ एच हो जाएगा, N double bond O, H N O और ये एच एन ओ थ्री हो गया। आगे देखिए, match the pair of the following. A Boyle's law, B at constant temperature. अच्छा मतलब बॉयल्स लॉ है तो आप सबको पता है बॉयल्स लॉ क्या होता है, कांस्टेंट टेम्परेचर पे, तो बॉयल्स लॉ के लिए तो ये हो जाएगा चार्ल्स कांस्टेंट प्रेशर। समझ में आया? ये तो ओ ऊपर क्या दिया है, at constant pressure and volume. ये तो गड़बड़ हो गया, चार्ल्स लॉ वो नहीं होगा, पहला वाला नहीं होगा, माफ करना साथियों, ये यहाँ पे होगा। आ रहा समझ में, कांस्टेंट प्रेशर। वैसे ही ये भी याद रखना, ये शायद गे लुसैक लॉ होगा। कौन सा? Lussac's law. Is that clear? Lussac's law. Okay, इसमें क्या होगा, प्रेशर कांस्टेंट होगा और मेरे ख्याल से वॉल्यूम कांस्टेंट होगा। ओके, ऐसा है, आप क्रॉस चेक कर लीजिएगा एक बार। ओके, जहाँ तक मुझे लगता है गलत नहीं होना चाहिए, बट फिर भी। आगे देखिए, write the statement for Boyle's law, Charles law. Okay, differentiate between real gases and ideal gases. तो ये सब कुछ मैंने थियरी में दिया है। और देखिए ये जो लॉज की आप बात कर रहे हैं ना, ये सब ऊपर दिया हुआ है ऑलरेडी। तो कुछ लोग ऐसे बोलेंगे सर ऐसा क्यों बोल रहे हैं कि हम लोग देख लें ये वो, कि बेटा सारे लॉज और ये सब तो जब हमने डिस्कस कर लिए हैं, यहाँ पे देखो, तो आप भी खुद से पढ़ सकते हो। क्या है, दिखाना पड़ता है बच्चों को कि ये है, नहीं तो बोलेंगे सर किधर है, उसमें भी कमेंट बॉक्स में लिख के परेशान कर देंगे। ओके, ये देखिए, अरे बाबा ये किधर आ गया रे, कौन से चैप्टर में, ऊपर जाना पड़ेगा लॉज के लिए। ओके, हम्म, हाँ हाँ आ गए हम लोग, आ गए आ गए आ गए। तो ये देखिए ये चार्ल्स लॉ है, ऊपर क्या है, ये बॉयल्स लॉ है। ये देखिए बॉयल्स लॉ हो गया, फिर ये देखिए ये चार्ल्स लॉ हो गया, और ये देखिए ये गे लुसैक्स लॉ हो गया। तो गे लुसैक्स लॉ में देखिए क्या कंडीशन है, प्रेशर टेम्परेचर रिलेशनशिप, समझ में आ रहा है। इसमें क्या कांस्टेंट रख देते हैं इन लोग, वॉल्यूम कांस्टेंट रख देते हैं। समझ में आया, क्या कांस्टेंट रख देते हैं, वॉल्यूम कांस्टेंट रख देते हैं, और फिर प्रेशर और टेम्परेचर के बीच में रिलेशन दिखता है। समझ में आया? तो नो डाउट हमने जो बोला था वो सही ही था, that is Avogadro's law only. अब आ जाते हैं हम लोग अपने एक्सरसाइज।
समझे? देखो बच्चों कैसा है, ऐसा नहीं है कि ये बोलते हैं ना किसी चीज़ को लेके आप ऐसे हट बांध लो कि हाँ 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 मुझे पता है ये वो। कभी भी कैसा होता है कि अगर आपको थोड़ा भी एलिमेंट ऑफ डाउट रहे तो आप एश्योरिटी के लिए चीज़ें चेक कर सकते हैं। समझ में आ रहा है? ओके, ऐसे है। और ऐसा नहीं कि कोई चीज़ें मैं खुद के मन से बोल रहा हूँ, उसका बाकायदा प्रूफ है। अब यहाँ पे देखिए क्या दिया है, convert the following pressure values into pascal. अरे सर ये कौन सा, ये तो पहले हो गया है, माफ़ी चाहूँ, ये देखो इधर, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ हम बढ़ जाते हैं। Answer the following question. Okay, state and write mathematical expression for Dalton's law of partial pressure. मतलब हमको Dalton's law of partial pressure के लिए मैथमेटिकल एक्सप्रेशन, देखिए अब मैंने आपको बताया था पार्शियल प्रेशर मतलब क्या, एक कंटेनर में अगर चार गैस है, एक कंटेनर में अगर चार गैस है और चारों मिल के कुछ प्रेशर दे रही है, सिंपल, तो उसको टोटल प्रेशर बोलते हैं। बट आप अब क्या करो, आप वो चार गैस में से किसी एक गैस के उतने ही अमाउंट को उसमें रखो, बाकी तीन को निकाल दो, तो उस टाइम पे जो गैस का प्रेशर होगा उसी को अपन पार्शियल प्रेशर बोलते हैं। जैसे घर में चार मेंबर हैं, एक मेंबर की सैलरी फोर्टी थाउजेंड है, दूसरे की ट्वेंटी है, तीसरे की टेन है और लास्ट वाले की फाइव है। टोटल कितना हो गया, forty, twenty, ten, five, seventy five हो गया। अब ऐसा मान लीजिए कि घर के स्टार्टिंग के तीन मेंबर की फैमिली को मत गिनिए, सिर्फ लास्ट वाले की गिनिए, तो फाइव थाउजेंड है, फाइव थाउजेंड घर की इनकम मतलब partial income, total income seventy five. वैसे ही गैस का प्रेशर, ठीक है। आगे देखते हैं, Derive an ideal gas equation, mention the terms involved in it, also write how it is utilized to obtain combined gas law. Okay, कैसे combined gas law लाया गया, चलिए ठीक है हम लोग लिख लेते हैं फटाफट। सबसे पहले बॉयल्स लॉ, क्या बॉयल्स लॉ, तो बॉयल्स लॉ में क्या कांस्टेंट होता है, टेम्परेचर इज कांस्टेंट, और जब टेम्परेचर कांस्टेंट होगा तो रिलेशन क्या आता है, P is inversely proportional to V, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए मतलब P V is equal to क्या हो जाता है, कांस्टेंट। दूसरा क्या है, चार्ल्स लॉ। चार्ल्स लॉ में हम क्या कांस्टेंट रखते हैं, चार्ल्स लॉ में हम कांस्टेंट रखते हैं प्रेशर, और जब प्रेशर को हम कांस्टेंट रखते हैं तो टेम्परेचर इज डायरेक्टली, या फिर ऐसे बोलता हूँ volume is directly proportional to temperature, ठीक है। और तीसरा क्या है, लुसैक्स लॉ। जी हाँ, उनके नाम में थोड़ा सा प्रॉब्लम है, ओके, लुसैक्स लॉ। तो लुसैक्स लॉ में क्या कांस्टेंट होता है, वॉल्यूम कांस्टेंट, और जब वॉल्यूम कांस्टेंट होगा तो जो प्रेशर है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शन करेगा टेम्परेचर को, ठीक है। ऐसे ऐसे तो एवोगैड्रो लॉ भी होता है under identical condition of temperature and pressure. देखिए एवोगैड्रो लॉ में टेम्परेचर और प्रेशर दोनों कांस्टेंट होते हैं, तो equal volume of gases contain equal number of molecules, equal volume of gases contain equal number of molecules. Sir आपने वो एक क्वेश्चन जो अभी बोला था एवोगैड्रो वाला लॉ, उसमें आप थोड़ा सोच रहे थे कैसा, क्योंकि उसमें कैसा है टेम्परेचर जो बोलते हैं ना वो मेंशन ही नहीं किया, सिर्फ वहाँ पे क्या दिया है प्रेशर दिया, इसीलिए सोचने में थोड़ा सा मजबूर हो गए। अगर टेम्परेचर प्रेशर इक्वल दे दे तब तो भाई बात ही बन जाए, लेकिन वहाँ पे क्या किया है अपने को प्रेशर इक्वल दे दिया और वॉल्यूम को एक को 1 दिया और एक को 1.5 दिया और उसी के रिस्पेक्ट में वॉल्यूम को बढ़ा भी दिया है। एक मोल कितना लेता है जनरली जगह, कितना 22.4, बट वहाँ पे शायद से 24.8 है अगर आप देखो तो। यहाँ पे ध्यान से देखिए 24.8 एक मोल का है और यहाँ पे कितना है 1.5 मोल का 37.2 है। ओके, 37.2 मतलब अगर एक मोल इतना है तो इसका आधा कितना हो जाएगा 12.4, और 12.4 को आप इसमें ऐड करो तो इतना हो जाएगा। मतलब इसमें क्या है, प्रेशर कांस्टेंट है और साथ ही साथ वॉल्यूम भी कांस्टेंट है। ओके, तो नंबर ऑफ मोल्स भी सेम है, तो इसमें आप क्या बोल सकते हो, PV is equal to NRT के हिसाब से। तो नो डाउट दोनों का टेम्परेचर भी सेम है, तो ये कुछ नहीं तो अवोगाड्रो लॉ ही है। ओके, बट अवोगाड्रो लॉ में जनरली दिखा दिया जाता है कि टेम्परेचर और प्रेशर सेम होते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा उल्टा गेम खेल दिया, तो टेंशन नहीं लेवाना। अब यहाँ पे देखो ये तीनों हो गया, अब देखिए पीवी हो गया, यहाँ पे राइट साइड में क्या आ गया टी, और हम सबको पता है सब में क्या कांस्टेंट होता है, एक चीज़ नंबर ऑफ मोल्स, सब में क्या है नंबर ऑफ मोल्स भी कांस्टेंट होता है। तो पीवी लेफ्ट में is equal to N T ऐसे लिखता हूँ, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू, तो P V is equal to N R T आ जाए, ऐसे हो जाएगा। समझ में आ रहा है? तो ये आइडियल गैस हो गया। आप चाहो तो इसमें V is directly proportional to N ऐसे भी ले सकते हो। तो ये देखिए सारे राइट साइड में कौन आ गया, ये अवोगाड्रो लॉ को ले लिया मैंने, टी आ गया और एन आ गया, तो ये देखिए ना टी और एन आ गया और आर जो है वो यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। With the help of graph answer the following, पूरे ग्राफ से हमको कुछ आंसर देने। देखिए टेम्परेचर कांस्टेंट दे दिया, मतलब इस ग्राफ को हम क्या बोलेंगे, आइसोथर्म। आइसोथर्म मतलब temperature is constant. At constant temperature graph shows relation between pressure and volume, represent the relation mathematically. देख लीजिए प्रेशर बढ़ रहा है और यहाँ पे वन अपॉन वी बढ़ रहा है, मतलब pressure is inversely proportional to volume. Sir आपको कैसे पता चला, सर आपको कैसे पता चला? तो प्यारे बच्चों सिंपल सी बात है, यहाँ पे इतना ज़्यादा ये डिफिकल्ट नहीं है, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि प्रेशर भी बढ़ रहा है वॉल्यूम भी बढ़ रहा है, लेकिन हमने क्या पढ़ा है, प्रेशर बढ़ेगा तो वॉल्यूम कम होगा अगर टेम्परेचर। तो ये देखिए ध्यान से वन बाई वी है और ये लीनियर इक्वेशन है, मतलब pressure is directly proportional to one upon V, मतलब हम कह सकते हैं pressure is inversely proportional to V. आगे समझ में, आगे देखिए आइडेंटिफाई द लॉ, और कितना सिंपल है, टेम्परेचर कांस्टेंट हो गया बबुआ, तो फिर का लॉ का हो जाएगा, बॉयल्स लॉ हो जाएगा, कहाँ टेंशन ले रहे हो। आगे देखिए write statement of law. Now Boyle's law you can write, like you know it's so simple. On keeping the temperature constant, pressure of a gas is inversely proportional to volume. Simple. Write postulates of kinetic theory of gases. तो kinetic theory of gases को हम लोग पढ़ा है, उसका पूरा postulate पीडीएफ में दिया गया है। और ये शॉर्ट नोट्स जो है, vapour pressure, the pressure exerted by vapour phase of a liquid over the surface of a liquid when both vapour and liquid exist in equilibrium. और सरफेस टेंशन क्या है, force acting per unit length, force acting per unit length over the line drawn, force acting, ये देखिए मान लीजिए लिक्विड है।
ये उसका सरफेस है और ये एक पॉइंट ले लिया, तो force acting per unit length over the line drawn. तो इसके ऊपर हम लोग क्या कर सकते हैं, एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, ये देखिए ऐसे। तो ये जो फोर्स काम कर रहा है, समझ में आ रहा है, per unit length over the line drawn on a surface of a liquid is called as surface tension. What is viscosity? The force of friction, जो force of friction between the different layer of a liquid is called as viscosity, और इसकी यूनिट पॉइज होती है, याद रखना। सब कुछ आई होप प्यारे बच्चों आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो ज़रूर अपने कमेंट को नीचे कमेंट बॉक्स में लिख देना, और हम ये कह सकते हैं कि आप इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करोगे। ऑब्वियसली यार वीडियो पसंद आई, कमेंट कर रहे हो तो शेयर करने में कोई गलत बात नहीं है। तो चलिए दोस्तों इसी तरह पढ़ते रहिए, अपना ज्ञान बढ़ाइए और जीवन में आगे बढ़िए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।